हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका दोस्त stockman. stockman आइडिया में आपका स्वागत है। अगर आप stock market से पैसा कमाना चाहते हो तो आपको Technical analysis समझना बहुत ही ज़रूरी है। आज के इस वीडियो सेशन में stockman आइडिया आपके लिए Technical analysis का एकदम फंडामेंटल कोर्स मॉड्यूल लेके आया है, जिससे आपको पूरा समझ में आ जाएगा। और साथ ही आज जो कुछ भी हम सीखेंगे समझाएंगे उसका लाइव प्रैक्टिस भी इसी वीडियो में ही करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। अगर आप चैनल पे नए हो तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जब तक वीडियो पूरा होगा तब तक आप हमें बिल्कुल thank you comment में लिखोगे, क्योंकि आज का सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। जो बिगिनर है उनके लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, और जो थोड़ा बहुत जानते हैं उनको भी ऐसा बहुत कुछ जानने को मिलेगा जो अभी तक इस मार्केट में वो नहीं जान पाए हैं। इसलिए आज के वीडियो कंटेंट की बात करते हैं तो सबसे पहले हम Technical analysis क्या है, क्यों है, वो जानेंगे। उसके बाद नंबर टू की बात करें तो यहाँ पे हम ट्रेंड्स को समझेंगे, यानी ट्रेंड्स कितने होते हैं उसको कैसे आइडेंटिफाई करें। फिर तीसरे नंबर पे रेजिस्टेंस को समझेंगे, चौथे नंबर पे हम सपोर्ट को समझेंगे। और हाँ, इन सब का हम आज लाइव प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि प्रैक्टिस के बिना Technical analysis को समझना ऑलमोस्ट नामुमकिन है। इसलिए आज आप थ्योरी के साथ आपको प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी साथ में समझाएंगे, जिससे आपके सारे कंसेप्ट इसी वीडियो में ही क्लियर हो जाए। एक चीज़ आपको ज़रूर बता दे, अगर आपको Technical analysis सीखना है तो आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। पेशेंस रखने का एक ही रीज़न है कि अगर आज आपके पास सिर्फ पाँच मिनट ही है तो आप पाँच मिनट में ही जितना देखें उतना ही देखिए। उसके बाद आप उसको फिनिश करने के लिए फास्ट फॉरवर्ड बिल्कुल मत करना। जब भी आपको फिर से टाइम मिले तो वीडियो वहीं से शुरू कीजिए। इसीलिए मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बोला था कि आप सबसे पहले सब्सक्राइब कर दो, जिसकी वजह से आप हमारे पेज में जाके, हमारी चैनल के पेज में जाके कभी भी आके वहीं से वो वीडियो स्टार्ट कर सकते हैं, या तो फिर सेव फॉर लेटर भी कर सकते हो। अब इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट चीज़ आपको यहाँ बताना चाहते हैं, क्योंकि ये सेशन जब हम स्टार्ट करेंगे उसके बाद हम लगातार इसमें आपको प्रैक्टिस कराएंगे और समझाएंगे, इसलिए सारी इंपॉर्टेंट जो नोटिस है सब पहले आपको समझा देते हैं, फिर हम सेशन की शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले आपको रिक्वेस्ट है कि अगर आप वाकई दिल से Technical analysis को समझना चाहते हो तो आप साथ में एक नोट पेन जरूर लेके बैठिए, क्योंकि जहां पे भी जो कुछ भी डाउट है आप उसको मार्क कीजिए। उस डाउट को अगर आपको समझ में नहीं आया है तो वीडियो को पीछे जाइए, फिर से समझिए। अगर फिर भी समझ में नहीं आता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। जैसे जैसे डाउट्स आएंगे, जैसे सवाल आएंगे, उन सब के ऊपर एक और हम कंबाइंड वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। इसलिए कंडीशन नंबर वन है, आप नोट पेन को साथ में रखिए। कंडीशन नंबर टू, जितना टाइम है उतना ही देखिए, उसी टाइम में पूरा वीडियो कंप्लीट करने की कोशिश बिल्कुल मत करना। अगर आप ये सोच के साथ आए हो तो इस वीडियो को यहीं से पॉज कीजिए और ख़त्म कीजिए। Technical analysis सीखना इतना सिंपल नहीं है, आपको पेशेंस रखना पड़ेगा और समय भी देना पड़ेगा। बट हाँ, आपको एक और सवाल होता होगा कि आज हम जो सिखाएंगे उसका ऑथेंटिकेशन क्या है, मतलब हम कौन है। तो आपको एक चीज़ ज़रूर बता दें कि हम एनएससी सर्टिफाइड technical analyst है और उसके साथ ये हमारा सर्टिफिकेशन है। इसमें कुछ चीज़ें ब्लर की है जिसकी वजह से इसका मिस यूज ना हो, बस यही एक रीज़न है। एक और चीज़ हम आपको बता दें कि हम NISM certified research analyst भी है, इसलिए आप बिल्कुल डरिए मत, कॉन्फिडेंट रहिए। आज जो कुछ भी आप सुनोगे समझोगे एकदम वैलिडेट होगा। तो सबसे पहले हम वीडियो की शुरुआत करते हैं अपने कंटेंट नंबर वन, जहां पे हमने ये दिखाया था कि Technical analysis क्या है और क्यों है। अगर ये what and why का आंसर आज आपको मिल जाता है तो आप एकदम सही ट्रैक पे हो। जी हाँ बिल्कुल, क्योंकि इसमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन आज रिवील होने वाली है। तो चलो सबसे पहले समझते हैं कि Technical analysis है क्या। अगर Technical analysis को समझना है तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन को समझते हैं, जो stockman बहुत ही सिंपल तरीके से आपको आज समझाएगा कि बेसिकली ये एक सिस्टमेटिक अप्रोच है जिसमें पास्ट मार्केट डेटा का यूज किया जाता है स्टडी करने के लिए। तो व्हाट तो हमें मिल गया कि ये क्या है, तो ये सिस्टमेटिक अप्रोच है जिसमें स्टडी किया जाता है पास्ट मार्केट डेटा का। बट एक और क्वेश्चन था कि क्यों किया जाता है, तो क्यों का आंसर है to forecast the direction of prices. तो यहाँ पे हमें दो इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स मिले हैं, जिसमें से सबसे पहला पैरामीटर है पास्ट मार्केट डेटा और दूसरा है डायरेक्शन ऑफ प्राइसेस। यानी आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन जरूर होना चाहिए कि पास्ट मार्केट डेटा क्या है, वो कौन सा मार्केट डेटा है जिसका स्टडी Technical analysis में किया जाता है। और दूसरा जो इंपॉर्टेंट पैरामीटर है आज के लिए वो है डायरेक्शन ऑफ प्राइसेस। अभी फिलहाल ये दूसरा जो पैरामीटर है डायरेक्शन ऑफ प्राइसेस, उसको सिर्फ नोट डाउन कर लीजिए, इसका आगे बहुत ही अच्छा जरूरत होने वाला है। बट सबसे पहले पास्ट मार्केट डेटा, यानी वो कौन सा डेटा है जिसकी वजह से हम Technical analysis करते हैं, तो उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट डेटा है कि वो है स्टॉक प्राइस। यानी जितने भी स्टॉक्स है आज, जैसे कि टाटा मोटर्स हो गया, रिलायंस इंडस्ट्री हो गया, विप्रो हो गया, टीसीएस हो गया, बर्गर किंग हो गया, बहुत सारे स्टॉक्स है। अगर मैं गलत नहीं हूं तो मोर और लेस 5000 स्टॉक्स है अभी इंडिया में। तो ये स्टॉक की जो प्राइस है वो एक पास्ट मार्केट डेटा हो जाता है। उसके अलावा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट एक डेटा है जिसकी वजह से हम आज Technical analysis कर पाएंगे वो है उसका वॉल्यूम।
जी हाँ, तो यहाँ पे आपको दो चीजें जानने को मिली कि जो पास्ट मार्केट डेटा है उसमें से सबसे पहला है स्टॉक प्राइस एंड वॉल्यूम। एक चीज आपको एकदम 100% क्लियर कर देते हैं कि सिर्फ स्टॉक प्राइस एंड वॉल्यूम ही एक फाउंडेशन है Technical analysis, यानी जितना भी Technical analysis के मॉड्यूल है, जितने भी इंडिकेटर्स है, उनका बेस सिर्फ वॉल्यूम एंड स्टॉक की प्राइस ही है। जी हाँ, अगर आप ये कंसेप्ट समझ लोगे तो आप मान लो कि Technical analysis का आपने 15 टू 20% कंसेप्ट क्लियर कर चुके हैं। जी हाँ, स्टॉक प्राइस तो आपको समझ में आता है कि किसी भी स्टॉक का प्राइस है, लेकिन वॉल्यूम, यहाँ पे बहुत लोग जो कहते हैं कि मुझे Technical analysis थोड़ा बहुत समझ में आता है, या तो फिर जो बिगिनर लेवल पे है उनको कोई नहीं समझाता कि बेसिकली वॉल्यूम क्या होता है। तो सबसे पहले आप वॉल्यूम को समझते हैं। अगर वॉल्यूम को समझना है तो आप बहुत सारे न्यूज़ चैनल, जो बिजनेस चैनल होते हैं, उसमें एक वर्ड बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही ज़्यादा आपको सुनने को मिलता है, वो है ट्रेडिंग क्वांटिटी। तो आपको एक चीज़ ज़रूर बता दी, जो ट्रेडिंग क्वांटिटी एंड वॉल्यूम है वो मोर और लेस एक ही है। जी हाँ बिल्कुल, बट इसको डिटेल में और समझना है। अब डिटेल में समझने के लिए stock market का जो कंसेप्ट है वो समझते हैं। तो stock market में बेसिकली कौन-कौन होता है जिसकी वजह से ये पूरा stock market चलता है, तो उसमें एक बायर्स होते हैं और दूसरे सेलर्स होते हैं। एक चीज आपको जरूर बता दे कि अगर stock market में बायर्स हैं लेकिन सामने सेलर्स नहीं हैं, यानी आपको स्टॉक बाय करना है लेकिन सामने कोई सेल करने वाला नहीं है, तो आप बाय नहीं कर सकते। और उसके अपोजिट भी सही है, यानी आप, मैं और हम सभी है जो इस stock market में स्टॉक का प्राइस को अप एंड डाउन करते हैं। यही बायर एंड सेलर मिलके एक पूरा सिस्टम बनाते हैं और इनकी वजह से ही वॉल्यूम का जनरेशन होता है। वो कैसे, वो समझाते हैं। तो सबसे पहले एक एग्जांपल लेते हैं टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स के इस एग्जांपल में किसी भी एक दिन के लिए एक हाइपोथेटिकल थिंकिंग क्रिएट करते हैं कि मान लेते हैं कि 100 बायर्स हैं, यानी 100 लोग ऐसे हैं जिनको लगता है कि टाटा मोटर का शेयर आने वाले टाइम में आगे बढ़ सकता है, आगे ज़्यादा राइज हो सकता है, इसलिए वो बाय करना चाहते हैं। अब उसके सामने उसी टाइम में, उसी पीरियड में, उसी दिन में कुछ लोग ऐसे हैं जो 30 लोग हैं, यानी 30 नंबर्स हैं जो सेल करना चाहते हैं, यानी बायर्स की क्वांटिटी 100 है और उसके सामने जो सेल करना चाहते हैं वो 30 है। अब इन दोनों का, बायर एंड सेलर का जो क्वांटिटी है उसको ऐड करोगे तो टोटल फिगर 130 होती है। वही आपका उस दिन के लिए वॉल्यूम है और उसी को ही ट्रेडिंग क्वांटिटी बोलते हैं।
तो वॉल्यूम का कंसेप्ट आप यहाँ पे बिल्कुल समझ चुके हो कि बेसिकली वॉल्यूम होता क्या है। लेकिन हम यहाँ पे एक और चीज आपको बताएंगे जो हिडन है, जो बहुत कम लोग जानते हैं। अगर आप यहाँ पे नजर डालोगे तो बायर्स की क्वांटिटी ज्यादा है, उसके सामने सेलर की क्वांटिटी कम, यानी इन दोनों का डिफरेंस करें तो वो डिफरेंस बेसिकली 70 आता है। यानी ये जो 70 है, जो 100 माइनस 30 किया, यानी बायर माइनस सेलर किया, क्योंकि बायर सेलर की कंपैरिजन में ज्यादा थे तो हमें 70 का फिगर मिला। ये 70 आपका कुछ नहीं लेकिन नेट वॉल्यूम है। जी हाँ, तो हमने अभी तक आपको क्या समझाया कि टोटल वॉल्यूम क्या होता है, वो वॉल्यूम का रोल प्ले कैसे होता है, उसमें बायर सेलर का साइकिल कैसे होता है, ट्रेडिंग क्वांटिटी क्या होती है और उससे इंपॉर्टेंट नेट वॉल्यूम क्या होता है। यहाँ पे एक चीज आपको क्विज के लिए छोड़ रहे हैं कि अगर इस हाइपोथेटिकल सिनेरियो को रिवर्स कर देते हैं, यानी जहां पे बायर से वहां पे सेलर कर देते और जहां पे सेलर है वहां पे बायर्स कर देते, यानी मान लेते कि सेलर की क्वांटिटी 100 है और बायर की क्वांटिटी 30 है, तो इस केस में नेट वॉल्यूम कितना होगा वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। तो आशा करते हैं कि आप वॉल्यूम को पूरा समझ चुके हो, क्योंकि हम सिर्फ डेफिनेशन पे ही गए थे और डेफिनेशन के ऊपर ही हमने what and why question mark raise किया, तो वहां से हमें बहुत कुछ जानने को मिला। तो यहां तक हम क्या कर चुके हैं, तो बेसिकली Technical Analysis क्या है, क्यों है, वो कंसेप्ट आपको क्लियर कर चुके हैं। अब इस Technical Analysis के मॉड्यूल में हम आगे बढ़ेंगे और समझे कि ट्रेंड्स होता क्या है Technical Analysis में। तो मूव होते हैं Technical Analysis में सेकंड कॉन्टेक्ट की तरफ की ट्रेंड्स। तो बेसिकली यहाँ पे ट्रेंड्स काफी टाइप्स को होते हैं, उसको समझेंगे। उसके बाद इसको आइडेंटिफाई कैसे करना है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपको कोई भी आके बोल देगा कि ट्रेंड्स इतने प्रकार के होते हैं, लेकिन वो रियल चार्ट में आप उसको आइडेंटिफाई कैसे करोगे, उसकी कंडीशंस क्या है, वो आज सब कुछ क्लियर होगा इसी वीडियो में। तो सबसे पहले टाइप्स की बात करते हैं। तो बेसिकली ट्रेंड्स तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें से सबसे पहला है अपसाइड ट्रेंड, उसके बाद डाउनसाइड ट्रेंड जिसको डाउन ट्रेंड भी आप बोल सकते हो, और तीसरा जो ट्रेंड होता है वो है साइडवेज ट्रेंड। इन तीनों ट्रेंड्स जैसा नाम है वैसा ही उनका काम है। बहुत ही सिंपल है इसको समझना। मुझे ये समझ में नहीं आता है कि Technical Analysis को इतना क्यों वो हाइप क्रिएट किया है कि ये बहुत ही क्रिटिकल होता है, बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। जी हाँ, ये बिल्कुल कॉम्प्लेक्स नहीं होता है, लेकिन एक ही प्रॉब्लम होता है कि हम पेशेंस नहीं रखते, हम सिर्फ 5-10 मिनट में ही पूरा सीख लेना चाहते हैं। आप उस पर लगातार प्रैक्टिस करते रहेंगे उतना ही आपका Technical Analysis का जो कॉम्पिटेंसी है वो बेहतर होता रहता है। तो मुद्दे पे आते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि अपसाइड ट्रेंड होता क्या है। जैसे उसका नाम है अपसाइड, यानी स्टॉक या तो फिर इंडेक्स का प्राइस राइज होना।
इतना तो बहुत ही सिंपल है और हर कोई समझ जाएगा कि अपसाइड ट्रेंड में प्राइस का राइज होना है। लेकिन यहाँ पे हम Technical analysis को समझना चाहते हैं, उसको खुद प्रैक्टिस करना चाहते हैं, जिससे हम पैसिव इनकम अर्न करना स्टार्ट करें। इसलिए इतना तो सिंपल नहीं होगा, थोड़ा तो डिटेल में जाना पड़ेगा। अपसाइड ट्रेंड को समझने के लिए हम एक एग्जांपल के तौर पे टाटा मोटर्स का शेयर के प्राइस के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। अभी फिलहाल टाटा मोटर्स के शेयर की करंट प्राइस की बात करें तो वो 412 के आसपास ट्रेड हो रही है। तो एक हाइपोथेटिकल सिनेरियो क्रिएट करते हैं जिसकी वजह से आप यहीं पे अपसाइड ट्रेंड पूरा समझ जाओगे। तो मान लेते हैं कि जो 412 पे टाटा मोटर्स का शेयर ट्रेड हो रहा है वो आने वाले टाइम में 420 होगा, उसके बाद 450 होगा और 460 होगा। एक डिस्क्लेमर दे दे, ये सिर्फ हाइपोथेटिकल थिंकिंग है, इसको अपसाइड ट्रेंड को क्लियरली समझने के लिए। अगर आप इन सारे पॉइंट्स को 412 से लेके 460 तक इन पॉइंट्स को कनेक्ट करोगे तो आपको एक लाइन दिखेगी और ये लाइन कुछ इस तरह से दिखेगी। जैसे आप देख रहे हो अपनी स्क्रीन पे कि इन पॉइंट्स को, इन प्राइस पॉइंट्स को कनेक्ट करने के बाद जो लाइन हमें मिल रही है वो राइज हो रही है, यानी शेयर का प्राइस राइज होने से उसमें जो लाइन ड्रॉ हम करते हैं वो बेसिकली राइजिंग लाइन हमें मिलती है और इसी वजह से इसी को हम अपसाइड ट्रेंड कहते हैं। जी हाँ, प्राइस राइज होने की वजह से जो हमें ट्रेंड मिलता है उसको अपसाइड ट्रेंड कहते हैं। लेकिन इतना सिंपल हमें आपको नहीं समझाना है, अपसाइड ट्रेंड में और क्या हिडन ट्रूथ होता है वो भी समझते हैं। तो सबसे पहले आपको एक चीज जरूर बता दें कि किसी भी स्टॉक का प्राइस ऐसे सिंपल स्ट्रेट लाइन में कभी आगे नहीं बढ़ता है, वो हमेशा उसमें कुछ गिरावट आती है, कुछ ठहराव आता है, फिर वो राइज होता है, फिर से गिरता है, फिर बढ़ता है। तो इस तरह से इसी हाइपोथेटिकल एग्जांपल को कुछ और तरीके से प्रेजेंट करते हैं। मान लेते हैं कि 412 वाला जो स्टॉक का प्राइस था टाटा मोटर्स, वो 420 तो जाता है, लेकिन उससे पहले वो 450 पे आके थोड़ा रुक जाता है, फिर 420 पे जाता है। फिर 420 के बाद अगर वो उसकी जर्नी की बात करें तो वो 430 पे आके रुकता है, वहां पे थोड़ा टाइम लेता है, संभलता है, फिर 450 होता है एंड देन 450 से लेके 460 के बीच में वो 455 पे भी थोड़ा रुकता है। तो इस तरह से इसमें थोड़ा ठहराव आता है, फिर उसमें थोड़ा अप मूव आता है। तो इसी ट्रेंड को अगर समझना है तो इन सारे प्राइस पॉइंट को फिर से रिकनेक्ट करें तो आपको कुछ इस तरह से लाइन देखने को मिलेगी। यानी जो पहले स्ट्रेट लाइन में था उसका पिक्चर अभी थोड़ा चेंज हो चुका है, यानी इस लाइन को जो बोलेंगे वो अब थोड़ी जिगजैग हो गई है। जी हाँ, यानी शेयर का प्राइस बढ़ता है, थोड़ा गिरता है, बढ़ता है, गिरता है, ऐसे ही चलता रहता है। और इसी जो पैटर्न को हम बोलते हैं वो जिगजैग पैटर्न होती है और ये अपसाइड ट्रेंड में हुई है, इसलिए उसको जिगजैग अपसाइड पैटर्न भी आप बोल सकते हो। लेकिन यहाँ पे अपसाइड ट्रेंड जो आप चार्ट में देखने की कोशिश करोगे तो इतना सिंपल नहीं होता है। उसके लिए दो इंपॉर्टेंट कंडीशन का फुलफिल होना बहुत ही जरूरी है, तो वो समझते हैं। तो सबसे पहले जो यहाँ पे अब एक और नई चीज इंट्रोड्यूस होगी, लोज, यानी जो 412 था उसके बाद वो 420 हुआ, लेकिन उसके पहले वो 415 तक आया था, यानी उसमें एक और लो बना था। लो नंबर वन की बात करें तो वो 412 है, लो नंबर टू की बात करें तो वो 415 भी ले सकते हो, लो थ्री की बात करें तो वो 450 है, देन लो फोर की बात करें तो वो हो सकता है 455 है। तो इस तरह से low one, low two, low three and low four का एक क्रिएशन हमें मिला है। यहाँ पे मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप बहुत कुछ समझ रहे हो। ये लो क्यों हमने low one, low two, low three, low four लिया है वो भी समझ चुके हैं, क्योंकि स्टॉक जैसे बढ़ता है वो नीचे भी आता है, तो जो नीचे के प्राइस है उसको हम बेसिकली लो बोलते हैं। अब उसको थोड़ा और डिटेल में हम जाते हैं और समझते हैं कि जैसे आपको मालूम है 420 से लेके 460 के जो टाटा मोटर्स की शेयर की हम बात कर रहे थे उसका हमने लाइन कनेक्ट करने की कोशिश की है, यानी हमें लो मिल गए, लेकिन उसके सामने जितना वो स्टॉक राइज होता है उतना वो हाइज करता है, यानी हाई नंबर वन से लेके हाई नंबर थ्री हमने सिर्फ एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे आपके सामने डिनोट किया है। अब यहाँ पे कंडीशन नंबर वन की हम बात करेंगे तो वो आपको यहाँ पे क्लियरली समझना है कि जो उसका लो वन है यानी 412 है, उसकी कंपेयर में उसका जो लो नंबर टू है वो चाहे 415 हो या 430 हो, बट यहाँ पे हम 415 को ही लो नंबर टू मानेंगे, वो लो नंबर वन से ज्यादा होगा, यानी वो 412 से नीचे नहीं होना चाहिए। और वैसे ही कंटिन्यू करें तो लो नंबर थ्री की वैल्यू लो नंबर टू से ज्यादा होगी और लो नंबर फोर की वैल्यू लो नंबर थ्री से ज्यादा होगी। यही अपनी कंडीशन नंबर वन है जिसको बोलते हैं हायर लोस। जी हाँ, यानी जो लो बनते उसकी वैल्यू इंक्रीमेंटल बढ़ती ही रहती है, वो अपने प्रीवियस लो को बिल्कुल ब्रेक नहीं करेगा। अपसाइड ट्रेंड के लिए ये कंडीशन का फुलफिल होना बहुत ही जरूरी है। अब इसके साथ कंडीशन नंबर टू को भी समझना बहुत जरूरी है। तो कंडीशन नंबर टू की बात करें तो उसमें जो आप समझ रहे हो कि उसके जो हाई है उसकी वैल्यू भी उसके प्राइस पॉइंट भी ज्यादा ही होते हैं कंपेयर टू प्रीवियस हाई, यानी हाई नंबर वन की कंपेयर में हाई नंबर टू की वैल्यू ज्यादा होगी, हाई नंबर टू की कंपेयर में हाई नंबर थ्री की वैल्यू ज्यादा होगी। और इसी को ही कंडीशन नंबर टू बोलेंगे और इसको हम बोलेंगे हायर हाइज।
यानी अपसाइड ट्रेंड को समझना है, उसको आइडेंटिफाई करना है तो बहुत ही सिंपल है कि उसमें कंडीशन नंबर वन फुलफिल होनी चाहिए, जो है higher lows, and condition number two fulfil होनी चाहिए, जो है हायर हाइस। यानी higher highs and higher lows का जो आपका कॉम्बिनेशन होगा उसी को आप अपसाइड ट्रेंड बोलोगे। उसके अलावा अगर कुछ भी हो रहा है तो वो एक वैलिड अपसाइड ट्रेंड नहीं माना जा सकता। तो इन सब का अब समरी करते हैं अपसाइड ट्रेंड को समझने के लिए। तो अपसाइड ट्रेंड की बात करें तो कंडीशन नंबर वन जिसमें हायर लोज बनते हैं, और कंडीशन नंबर टू की बात करें तो जिसमें हायर हाइज बनते हैं, यानी higher highs and higher lows का जो कॉम्बिनेशन है उसी को ही अपसाइड ट्रेंड बोलते हैं। इसके अलावा कोई भी कंडीशन में अगर आप उसको अपसाइड ट्रेंड बोलोगे तो वो एक वैलिड अपसाइड ट्रेंड नहीं होगा। अगर आपका एनालिसिस गलत हुआ तो हो सकता है कि आप मार्केट में लॉस भी कर सकते हो, क्योंकि आपका प्रिडिक्शन ही गलत था, आपका फाउंडेशन ही गलत था, आप अपसाइड ट्रेंड को नहीं समझ पाए। तो इस तरह से अपसाइड ट्रेंड को हम क्लियरली थियोरेटिकली समझा चुके हैं। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताना हमें, और फिर से समझना है तो वीडियो को रीप्ले कीजिए, जो भी टॉपिक आप नहीं समझ पाए उसको फिर से देखिए। उम्मीद करता हूं कि आपको कोई भी इस वीडियो देखने के बाद बोले कि अप ट्रेंड होता क्या है, तो आप उसको सिंपली समझा दोगे higher highs and higher lows का जो कॉम्बिनेशन होता है उसी को हम अप ट्रेंड कहते हैं। जी हाँ, आप यहाँ पे बिल्कुल ट्रेंड्स में अप ट्रेंड को क्लियरली समझ चुके हैं। अब अप ट्रेंड को आपने उसके कंडीशन वन कंडीशन टू को बिल्कुल समझ चुके हैं, लेकिन थोड़ा हम और आपको नॉलेज देने की कोशिश करें तो जैसे ही अब हाई के जो high one, high two and high three को आप कनेक्ट करोगे तो आपको एक लाइन ऐसे कुछ मिलेगी। इसको कुछ नहीं लेकिन अपर ट्रेंड लाइन कहते हैं। जी हाँ, एक और नया वर्ड इंट्रोड्यूस हुआ जो बहुत ही आप Technical analysis जैसे जैसे सीखोगे, प्रैक्टिस करोगे, आप इस वर्ड के बिना आप अपना एनालिसिस खत्म ही नहीं कर पाओगे। इसलिए हम डिटेल में सब कुछ आज सिखाएंगे आपको। यानी जो हायर हाइज को कनेक्ट करती है लाइन उसको अपर ट्रेंड लाइन कहते हैं। अब एक और क्वेश्चन आपके दिमाग में होना चाहिए, जो हायर लोस को हम कनेक्ट करेंगे यानी लो टू से लेके लो फोर को कनेक्ट करेंगे उसको क्या कहेंगे, तो उसको हम लोअर ट्रेंड लाइन कहेंगे। यानी फिर से रिपीट कर देते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, आपको यहाँ पे बिल्कुल समझना है, आप बिल्कुल आगे नहीं बढ़ेंगे जब तक ये कंसेप्ट क्लियर नहीं होता है, क्योंकि ये फाउंडेशन है Technical analysis का, ये कंसेप्ट।
तो फिर से रिपीट करते, अगर हायर हाइस को आप कनेक्ट करोगे तो आपको जो लाइन मिलेगी उसको अपर ट्रेंड लाइन बोलते हैं और हायर लोस को कनेक्ट करोगे उसको लोअर ट्रेंड लाइन बोलते हैं। अब रेडी रहिए, एक और वर्ड आपके सामने हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं जो बहुत ही आपको यूज होने वाला है, वो है ट्रेडिंग चैनल। यानी जो अपर ट्रेंड लाइन और लोअर ट्रेंड लाइन के बीच में जो भी दायरा है, जो भी आपका प्राइसेस का चार्ट है, चाहे वो candlestick चार्ट हो, चाहे वो लाइन चार्ट हो, जो कुछ भी हो, वो बेसिकली उसको ट्रेडिंग चैनल बोलोगे। जी हाँ, तो यहाँ तक आप बहुत सारे वर्ड्स इंट्रोड्यूस कर चुके हो, उसके बारे में समझ चुके हो। जैसे कि अगर शुरू से मैं आपको एक ब्रीफ दे दूं तो सबसे पहले आपने क्या समझा, डेफिनेशन को समझा। डेफिनेशन में आपने पास्ट मार्केट डेटा वो कौन सा है, वो कौन सा यूज होता है Technical analysis में, जहां पे सबसे पहले था स्टॉक की खुद की प्राइस, उसके बाद वॉल्यूम। वॉल्यूम में भी हम ये समझे कि ट्रेडिंग क्वांटिटी और वॉल्यूम सेम ही है। वॉल्यूम में हम वॉल्यूम कैसे काउंट होता है वो भी समझे और नेट वॉल्यूम को भी समझ चुके हैं। उसके बाद हम कहाँ पे आए, हम उसके बाद ट्रेंड्स को समझने आए। ट्रेंड्स में भी हमने सबसे पहले अपसाइड ट्रेंड को समझा। अपसाइड ट्रेंड में हमने क्या समझा, दो कंडीशन फुलफिल होना बहुत ही जरूरी है, higher highs and higher lows. अगर ये कंडीशन फुलफिल होती है तो वो आपका एक वैलिड अप ट्रेंड माना जा सकता है। उसके बाद हमने हायर हाइज को कनेक्ट किया तो हमें एक और नई लाइन मिली जिसको हम अपर ट्रेंड लाइन बोलेंगे, एंड हायर लोस को कनेक्ट किया तो उसको हम लोअर ट्रेंड लाइन बोलेंगे। इन दोनों का अपर ट्रेंड लाइन इंक्लूड करके लोअर ट्रेंड लाइन को इंक्लूड करें तो ये जो पूरा चैनल बनता है उसको हम ट्रेडिंग चैनल बोलते हैं। जी हाँ, यहां तक आप 30% Technical analysis का फाउंडेशन समझ चुके हैं। अगर आप समझ चुके हैं तो वाकई आप making the earning in stock market की जर्नी में एक स्टेप कवर कर चुके हो। अगर आप नहीं समझे तो फिर से देखिए, लेकिन ये कंसेप्ट बिना समझे आप आज आगे नहीं जाओगे। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो यहीं से वीडियो छोड़ दीजिए, वापिस आइए और यहीं से वीडियो शुरू करना। अब अपसाइड ट्रेंड को चार्ट में कैसे आइडेंटिफाई करते हैं वो समझते हैं, लेकिन उससे पहले आप कौन से एप्लीकेशन का यूज करना है वो सवाल आपको जरूर होता होगा। तो ज़्यादातर जो फ्री वेबसाइट्स है, जैसे कि अब मैं बात करूं तो ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम हो गया, वो बहुत ही सिंपल होता है उसको यूज़ करना, उसका जो यूआई है वो भी बेहतरीन है। बट उसके अलावा आप अपस्टॉक पे भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन एक ही कंडीशन है, अगर आप अपस्टॉक का ऐप यूज़ करना चाहते हो for the chart analysis, technical analysis, तो आपको डीमैट अकाउंट होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप ट्रेडिंग व्यू में भी नए हो, आपको नहीं मालूम, तो ट्रेडिंग व्यू में सिर्फ साइन अप करना होता है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। या तो फिर आप चाहते हो कि वाकई मुझे एक और नया डीमैट अकाउंट ओपन करवाना है, उसका जो लिंक है अपस्टॉक अकाउंट ओपनिंग का, जिसकी वजह से आप Technical analysis के लिए जो चार्ट चाहिए वो आपको चार्ट बेसिकली डीमैट अकाउंट ओपन करने के बाद बहुत ही फ्री तरीके से अपस्टॉक प्रोवाइड करता है। उसका लिंक बेसिकली आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो इस तरह से आपकी जो भी चॉइस हो, अगर आप चाहते हो कि ट्रेडिंग व्यू में आप साइन अप करना चाहते हो तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या तो फिर अपस्टॉक के डीमैट अकाउंट का भी लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो सबसे पहले बहुत ही सिंपल तरीके से हम ट्रेडिंग व्यू में इसको समझने की कोशिश करेंगे कि अपसाइड ट्रेंड को कैसे आइडेंटिफाई करें। तो जैसे कि आप देख रहे हो कि ये डेली टाइम फ्रेम है, यहाँ पे अगर आप नए हो तो हमेशा आप अपने टाइम फ्रेम को डेली रखना, इससे ज़्यादा नीचे जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप बिगिनर लेवल पे हो। तो जैसे आप देख रहे हो कि ये स्टॉक का प्राइस है, जैसे आप जूम करोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये धीरे धीरे अपसाइड हो रहा है, लेकिन यहाँ पे हमें कंडीशन टेस्ट करनी है। वो दो कंडीशन आपको याद होगी कि higher highs and higher lows. तो सबसे पहले यहाँ पे हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे। जैसे आप चार्ट में देख पा रहे हो कि ये ट्रेंड लाइन सभी हाइज को कनेक्ट कर रही है, यानी जो हाई नंबर वन है आपको समझ में आए इसलिए मैं लिख देता हूँ, ये जो हाई नंबर वन है उसके बाद उसका जो हाई नंबर टू है उसकी वैल्यू हाई नंबर वन से ज़्यादा ही है, जो अपना कंडीशन नंबर टू था, और सो ऑन, यानी हाई नंबर थ्री का वैल्यू भी उससे ज़्यादा ही होगा। और वही अगर कंडीशन नंबर टू की बात करें तो जैसे ही आप लोअर ट्रेंड लाइन को देखोगे तो वहां पे भी आपको एक चीज़ ज़रूर समझ में आएगी, तो उसके जो लो है, यानी यहाँ पे आप जहाँ पे मेरा कर्सर है वहाँ देखोगे तो जो लो का वैल्यू था उससे अगर उसके नेक्स्ट लो की बात करें तो उसका वैल्यू काफ़ी ज़्यादा ही है। यानी फिर से मैं अगर आपको आसान भाषा में समझ में आए इसलिए हम डिनोट भी कर देते हैं, लो नंबर वन की बात करें तो बेसिकली यहाँ पे आपको लो नंबर वन मिल रहा है। उसके बाद नेक्स्ट लो की बात करें तो वो आपको बेसिकली यहाँ मिल रहा है। ओके, इसको अब हम बोल देते हैं लो नंबर टू। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो दो कंडीशन थी अपसाइड ट्रेंड का वैलिडेट होने के लिए, तो उसमें से सबसे पहले थी कि जो हायर हाइज होना चाहिए, यानी हाई नंबर वन की कंपेयर में नेक्स्ट हाई ज़्यादा होना चाहिए। और जो दूसरी इंपॉर्टेंट कंडीशन थी, लो का वैल्यू नीचे नहीं आना चाहिए, यानी लो का वैल्यू बढ़ते ही जाना चाहिए, यानी हायर लोज हमें दिखने चाहिए। अगर आप ऐसे ट्रेंड को आइडेंटिफाई कर रहे हो तो आप correctly technically right upside trend को आइडेंटिफाई कर पा रहे हो। एक सवाल आपके लिए हम कमेंट सेक्शन में लीव कर रहे हैं, उसका आंसर आप दे पाओगे तो बहुत ही बढ़िया है कि अगर ये अपसाइड ट्रेंड लाइन को यहाँ पे क्रॉस करके ऊपर गया है तो इस पर्टिकुलर पॉइंट को या तो फिर इस पूरे प्रोसेस को Technical analysis में आप क्या कहते हो? अगर आप जानते हो तो कमेंट सेक्शन में बताना, अगर आप नहीं जानते हो तो हमारे Technical analysis के मॉड्यूल टू में हम जरूर आपको शेयर करेंगे। तो ये था अपसाइड ट्रेंड को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, वो हमने टाटा मोटर के एग्जाम्पल में देखा, आपके सामने हमने लाइव प्रैक्टिकल एग्जाम्पल दिखाया है।
अब मूव करते हैं दूसरे टॉपिक पे, यानी अपसाइड ट्रेंड तो हम समझ चुके हैं, अब हमें समझना है कि डाउन ट्रेंड क्या होता है। तो जैसा उसका नाम है वैसा ही उसका काम होने वाला है, यानी स्टॉक प्राइस डाउन साइड जाती है। आपको समझाने के लिए फिर से हम एक हाइपोथेटिकल कंडीशन ले रहे हैं जिसमें मान लेते हैं कि किसी भी स्टॉक का प्राइस गिर रहा है, लेकिन अपसाइड ट्रेंड हम क्यों क्लियरली समझा रहे थे आपको, क्योंकि वो फाउंडेशन था। अब डाउन ट्रेंड में आप बहुत ही इजी समझ जाओगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि डाउन ट्रेंड में जो हाई होता है वो उसकी वैल्यू लगातार गिरती रहती है, यानी उसको टेक्निकली समझे तो जो हाई वन की वैल्यू होती है वो सबसे ज्यादा होती है, उससे कम हाई टू, उससे कम एंड हाई थ्री की वैल्यू होती है। यानी इसको अगर टेक्निकल वर्ड में बोलना है तो इसका मतलब होता है कि ये लोअर हाइज है जिसमें हाइज की वैल्यू लगातार गिरती रहती है, और ये आपका डाउन ट्रेंड का नंबर वन कंडीशन है। ये फुलफिल होना बिल्कुल जरूरी है। अब इसके सामने कंडीशन नंबर टू की बात करें तो वहां पे आपका जो लो का वैल्यू है वो भी गिरता ही रहता है, यानी लो वन की कंपेयर में लो टू का वैल्यू और कम होगा, लो टू की वैल्यू की कंपेयर में लो नंबर थ्री का वैल्यू और कम होगा, यानी उसको टेक्निकली बोले तो ये लोअर लोज बनाता है और ये आपका कंडीशन नंबर टू है। जी हाँ, अब यही दो कंडीशन के साथ आगे बढ़ते हैं कि अगर lower highs and lower lows हमें आइडेंटिफाई कर लिए तो उसको बेसिकली हम डाउन ट्रेंड बोलते हैं। लेकिन एक और चीज यहाँ पे इंट्रोड्यूस करेंगे जो सेम है जो हमने अपसाइड ट्रेंड में मिली थी कि अगर हम लोअर हाइज को कनेक्ट करें तो इसमें भी हमें एक लाइन मिलेगी जिसको हम अपर ट्रेंड लाइन ही बोलेंगे। अब यहाँ पे अगर लोज को कनेक्ट, जो लोअर लोज है उसको कनेक्ट करें तो एक और लाइन मिलेगी जिसको हम बोलेंगे लोअर ट्रेंड लाइन, और इन दोनों के बीच में और इनको इंक्लूड करना है, यानी upper trend line and lower trend line के साथ उसके बीच का जो एरिया है उसको हम बोलेंगे ट्रेडिंग चैनल। जी हाँ, तो upper trend line, lower trend line and trading channel का कंसेप्ट मैं उम्मीद करता हूं आप बिल्कुल समझ चुके हैं, क्योंकि वो मोर और लेस दोनों ट्रेंड में यानी upside trend and down side trend में सेम ही है, उसमें ज्यादा फर्क नहीं है। आपको सिर्फ हाइस को कनेक्ट करोगे तो आपको अपर ट्रेंड लाइन मिलेगी और लोस को कनेक्ट करोगे तो आपको लोअर ट्रेंड लाइन मिलेगी। अगर आप Technical analysis वाकई प्रैक्टिस के दरमियान यूज करने वाले हो तो इन दोनों के बिना आप Technical analysis खत्म नहीं करोगे, क्योंकि आपने आज upper trend line, lower trend line and trading channel को 100% समझ चुके हैं।
अब डाउन साइड ट्रेंड को आइडेंटिफाई करते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो टाटा मोटर का ही एग्जांपल हमने लिया है, हमने ट्रेडिंग भी यूज किया है। अगर आपको क्वेश्चन होता है कि हम अपस्टॉक को क्यों यूज नहीं कर रहे, तो आपके लिए अब अब अपस्टॉक की बात करते हैं। तो आप देख रहे हो ये टाटा मोटर्स का ही शेयर है। अब उसको हमें ट्रेडिंग व्यू की जगह अपस्टॉक के ऐप में डाउन साइड ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना है। जी हाँ, करेक्ट आइडेंटिफाई करना है। अपस्टॉक का जो स्टॉक का प्राइस है वो ऐसे गिर रहा है, तो आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि ये डाउन साइड ट्रेंड है, लेकिन हमें करेक्ट आइडेंटिफाई करना है, इसलिए हमें लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी। अगर ट्रेंड लाइन की बात करें तो जैसे ही हम यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं तो आपको यहाँ पे जो दो कंडीशन थी वो बिल्कुल फुलफिल होनी चाहिए। उसमें से सबसे पहली थी, आपको अगर याद हो, कि लोअर हाइज होने चाहिए, यानी जो हाई नंबर वन है, आपके लिए मैं लिखता हूं यहाँ पे, जो हाई नंबर वन की वैल्यू है वो हाई नंबर टू से हमेशा ज्यादा ही होनी चाहिए। तो जैसे आप देख रहे हो जो हाई नंबर वन की वैल्यू है, अगर उसके बाद का जो हाई है उसकी वैल्यू हाई नंबर वन से कम हो रही है, उसके बाद अगर हाई नंबर थ्री देखें तो वो बेसिकली यहाँ पे जहाँ पे मेरा कर्सर है वहाँ आ रहा है। फिर से मैं आपके लिए समझ में आए इसलिए मैं लिख देता हूँ कि ये हाई नंबर थ्री की हम बात कर रहे हैं, तो वो उसका वैल्यू हाई नंबर टू से कम है। यानी अपनी कंडीशन नंबर वन थी कि लोअर हाइज होना चाहिए, वो यहाँ पे सेटिस्फाई हो चुकी है। अब लोस की बात करें तो फिर से हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं। तो अगर मैं लोस को कनेक्ट करूं तो आपको एक और लाइन मिलती है इस कुछ इस तरह से। ओके, मैंने एक्यूरेटली ड्रॉ नहीं की है, लेकिन आपको यहाँ पे समझा रहा हूँ। लोअर हाइज बनते हैं लोअर ट्रेंड लाइन में, वैसे ही आपके लोअर लोज बनने बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे आपको समझ में आए इसलिए मैं लिख भी लेता हूँ कि ये उसका लो नंबर वन कुछ यहाँ पे था, उसके बाद एक और लो क्रिएट किया उसने और उसका वैल्यू आपको यहाँ दिख रहा है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ जरूर आपको शेयर करूंगा कि stock market 100% कभी भी ट्रेंड लाइन हमेशा फुलफिल नहीं होगी, ये आपको मैं ज़रूर बताऊंगा। कुछ अप्स डाउन तो रहते ही हैं, जैसे कि आप देख रहे हो आपने ये ट्रेंड लाइन यहाँ ड्रॉ की है, उसके बावजूद उसके नीचे शेयर का प्राइस गया है, यानी स्पेसिफिक इसी रेंज में स्टॉक नहीं हमेशा चलता है। लेकिन कंडीशन तो बिल्कुल फुलफिल होनी चाहिए कि इस लो लो नंबर वन की बात करें तो उससे तो लो नंबर टू कम ही होना चाहिए। अगर ये फुलफिल हो रही है तो आपने डाउन ट्रेंड को करेक्टली टेक्निकली आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं टाटा मोटर्स के इस शेयर में। अब आगे मूव करते हैं और वो तीसरे ट्रेंड की बात करते हैं और उसका नाम है साइडवेज ट्रेंड। जी हाँ, साइडवेज ट्रेंड की बात करें तो इसका नाम है वैसा ही उसका काम है। ये अच्छी चीज है Technical analysis में कि जैसा नाम है वैसा ही काम चलता है। अपसाइड ट्रेंड में स्टॉक का प्राइस अप होता है, डाउन साइड ट्रेंड में स्टॉक का प्राइस डाउन होता है और साइडवेज ट्रेंड में साइड होता है। बिल्कुल सही बोला आपने, साइडवेज ट्रेंड में स्टॉक का प्राइस साइडवेज में ही चलता है। उसको आप टेक्निकली समझने की कोशिश करें तो जैसे कि आप देख रहे हो कि स्टॉक का प्राइस बढ़ रहा है, गिर रहा है, बढ़ रहा है, गिर रहा है, लेकिन अगर आपका ऑब्जर्वेशन सही है तो आपको एक चीज जरूर समझ जाओगे कि जिसमें ये स्टॉक का प्राइस बढ़ रहा है वो बेसिकली एक रेंज बाउंड हो चुका है। जी हाँ, एक और नया वर्ड आपको इंट्रोड्यूस किया है हमने, रेंज बाउंड। अगर आप बिजनेस चैनल को, कोई भी बिजनेस चैनल को देखते हो तो आपको बहुत ये वर्ड सुनने को मिलेगा कि आज मार्केट साइड ट्रेड है या तो फिर आज मार्केट रेंज बाउंड है। इसका मतलब क्या है उसको टेक्निकली डिटेल में समझते। तो जैसे ही जब स्टॉक का प्राइस राइज होता है, यानी हाइस को कनेक्ट करोगे तो आपको मोर और लेस एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी, यानी इस स्ट्रेट लाइन के ऊपर स्टॉक का प्राइस राइज नहीं हो पा रहा है। इसका मतलब क्या होता है, तो टेक्निकली अगर बोले तो high number one, high number two and high number three की वैल्यू ऑलमोस्ट सेम रहती है। अब उसके सामने लोज की बात करें तो लो नंबर वन से लेके लो नंबर थ्री का वैल्यू भी ऑलमोस्ट सेम होता है। जी हाँ, तो यहाँ पे एक और दो कंडीशन आपको समझना है जो अगर आप फुलफिल करते हो तब आप उसको करेक्टली साइडवेज ट्रेंड बोल सकते हो। तो कंडीशन नंबर वन की बात करें तो हाई वन का जो वैल्यू है वो high two and high three के ज्यादा होना चाहिए या तो फिर उससे इक्वल होना चाहिए। यानी जो हाई नंबर वन का वैल्यू है उसकी कंपेयर में high number two and high number three का वैल्यू ज्यादा नहीं होना चाहिए किसी भी कंडीशन में। अगर high number two high number one से ज्यादा हो चुका है तो उसको आप साइडवेज ट्रेंड नहीं मान सकते। अब जैसे हाइज में कंडीशन आपने समझ लिया तो आपको एक क्वेश्चन जरूर होना चाहिए कि लो में कंडीशन क्या होनी चाहिए। तो आपका जो लो नंबर वन की वैल्यू है वो low number two and low three की कंपेयर में सेम होनी चाहिए या तो फिर उससे कम होनी चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते कि किसी भी स्टॉक का लो 430 है, अगर ये साइडवेज ट्रेंड है तो उसका जो लो नंबर टू है वो 430 के बराबर होना चाहिए या तो फिर उससे ज्यादा होना चाहिए। अगर ये दो कंडीशन फुलफिल आप कर रहे हो तो आप करेक्टली टेक्निकली साइडवेज को करेक्ट आइडेंटिफाई कर पाए हो। इसीलिए हमने तीनों ट्रेंड्स में दो कंडीशन आपको समझाई है। इन दो कंडीशन के बिना रिस्पेक्टिव ट्रेंड्स का सही होना बिल्कुल गलत हो सकता है। इसलिए अगर आप ये दो कंडीशन नहीं समझ पा रहे हो किसी भी ट्रेंड्स में तो वीडियो में वापस जाके फिर से वो समझिए, फिर वीडियो में आगे जाएंगे, क्योंकि आज हम आपका Technical analysis का जो फाउंडेशन है, जो बहुत ही कम लोग समझ पाते हैं, वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्लियर करना चाहते हैं।
अब टाटा मोटर्स के शेयर के चार्ट में हम साइडवेज ट्रेंड को कैसे आइडेंटिफाई करें वो समझते हैं। तो जैसे आप चार्ट में देख रहे हो, अगर मैं ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करूँ तो आपको कुछ इस तरह से दो पॉइंट्स को कनेक्ट कर पाओगे। अब नीचे की साइड यानी लोस की तरफ अगर ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करूँ तो कुछ मुझे कुछ इस तरह से लाइन मिलेगी। यानी आप देख रहे हो कि पर्टिकुलर एक लेवल के आने के बाद स्टॉक टाटा मोटर्स का नीचे आ रहा है और फिर नीचे की तरफ आने के बाद ये फिर से राइज हो रहा है। तो एक स्पेसिफिक ये साइडवेज में ट्रेंड हो रहा है और ये रेंज बाउंड हो गया है। अगर उस रेंज की बात करूँ तो जैसे आप राइट साइड पे देख रहे हो वो 491 से लेके बेसिकली अगर लोअर साइड की बात करूँ तो 380 के बीच में ही ट्रेड हो रहा है। तो अभी तक हम क्या कर चुके हैं, तो बेसिकली हम Technical analysis क्या है, उसके बाद ट्रेंड्स क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं वो समझ चुके हैं। अब यहाँ पे ब्रीफ करना बहुत ही जरूरी है, तो ब्रीफ कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम Technical analysis की डेफिनेशन में दो इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स पे ध्यान गया था अपना। सबसे पहला पास्ट मार्केट डेटा, जहां से हमें स्टॉक प्राइस एंड वॉल्यूम जो एक डेटा के तौर पे यूज होगा। वॉल्यूम में भी हम ट्रेडिंग क्वांटिटी क्या होती है, नेट वॉल्यूम क्या होता है, वो बिल्कुल आपको क्लियर कर चुके हैं। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। यानी एक चीज आपको यहाँ पे जरूर समझनी चाहिए कि सिर्फ डेफिनेशन में ही आपको कितना कुछ नॉलेज मिल चुका है। ये सब समझने के बाद हम आगे बढ़ चुके थे, जहां पे हम ट्रेंड्स क्या होता है वो समझे। इसमें से तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहले upside trend, down trend and sideways trend. इन सबको हम क्लियरली समझ चुके हैं विथ लाइव एग्जांपल। अगर आपको हमारा ये समझाने का तरीका पसंद आया है तो आपको रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करके आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और हाँ, साथ ही एक चीज जरूर बता दें कि हम यहाँ पे स्टॉक का भी एनालिसिस करते हैं, इसलिए अगर आपको किसी भी स्टॉक का एनालिसिस समझना है तो आप बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि हम जब भी कोई भी स्टॉक का एनालिसिस का वीडियो आपके सामने रखते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब Technical analysis के इस फाउंडेशन कोर्स को आगे कंटिन्यू करते हैं। तो अब बारी है रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट। ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं लेकिन बहुत अलग है, इसलिए इसको साथ में ही समझना बिल्कुल जरूरी है। अब रेजिस्टेंस को समझने के लिए हम एक स्प्रिंग का बहुत ही सिंपल एग्जांपल लेते हैं कि अगर आप स्प्रिंग को खींचते हो, उस पर फोर्स अप्लाई करते हो, तो एक लिमिट आएगी जहां पे स्प्रिंग का टेंशन मैक्सिमम हो जाता है और इसकी वजह से उस लिमिट के ऊपर जाने के बाद आपका स्प्रिंग को टेंशन वापस आने को कोशिश करता है। यानी यही चीज स्टॉक के प्राइस में भी लागू पड़ती है। एक ऐसा लेवल जहां पे आने के बाद, यहाँ पे हम स्टॉक प्राइस की बात करते हैं, स्टॉक प्राइस नीचे आती है, उसी लेवल को हम, उसी स्टॉक प्राइस के लेवल को हम बेसिकली रेजिस्टेंस बोलते हैं। यानी वहां पे रेजिस्टेंस मैक्सिमम होता है जिसकी वजह से स्टॉक का प्राइस बढ़ने के बावजूद नीचे आता है। अब इसको और टेक्निकल समझेंगे, क्योंकि हम आज पूरा फाउंडेशन क्लियर करना चाहते हैं कि इसको बायर एंड सेलर में कैसे समझते हैं।
तो स्टॉक प्राइस का ऐसा लेवल जहां पे बायर की क्वांटिटी सेलर की कंपेयर में कम होती है। जी हाँ, यानी टेक्निकली समझे तो sellers are more active than the buyers, और इसी वजह से उस पर्टिकुलर लेवल पे, यानी हम अपसाइड ट्रेंड लाइन की बात कर रहे हैं, जैसे आप चार्ट में भी देख रहे हो, स्क्रीन में भी देख रहे हो कि जो अपर हाइज को हम जोड़ते हैं, जो हाइज को जोड़ते हैं, जो ट्रेंड लाइन हमें मिलती है, उस ट्रेंड लाइन से स्टॉक वापिस आता है, क्योंकि वहां पे मैक्सिमम सेलर है बायर की कंपेयर में, और इसी वजह से वहां पे स्टॉक को रेजिस्टेंस फील हो रहा है और इसी रेजिस्टेंस की वजह से स्टॉक का प्राइस वहां से नीचे आता है। आप रेजिस्टेंस को भी समझ चुके हैं, अब बारी है सपोर्ट की। सपोर्ट इससे उल्टा है, जैसा नाम है वैसा काम है। मैंने आपको शुरू में ही बोला था कि Technical analysis अगर आप पेशेंस से सीखो तो बहुत ही सिंपल है, जैसे उसके नाम है वैसे ही उसका काम है। रेजिस्टेंस में क्या होता है, तो स्टॉक प्राइस में रेजिस्टेंस फील होता है। रेजिस्टेंस फील क्यों होता है, हमने वॉल्यूम में भी आपको समझाया था कि बायर्स एंड सेलर्स का ही एक पूरा चेन है जो स्टॉक की प्राइस को अप एंड डाउन करता है। तो इसमें से सेलर की क्वांटिटी ज्यादा होती है पर्टिकुलर लेवल पे और इसकी वजह से वो स्टॉक का प्राइस नीचे आता है, यानी जहां पे वो सेलर की क्वांटिटी ज्यादा होती है उसको हम रेजिस्टेंस बोलते हैं। बहुत ही सिंपल है, लेकिन हम समझना नहीं चाहते, या तो फिर हो सकता है अच्छा समझाने वाला आपको नहीं मिला होगा। सपोर्ट को समझने के लिए यहाँ पे भी हम एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, बहुत ही सिंपल है। अगर आप किसी भी बॉल को जमीन के ऊपर नीचे गिरने दोगे तो वो बॉल नीचे आके जैसे ही फ्लोर पे टच होगा वहां पे वो बाउंस बैक करेगा, यानी वहां पे वो सपोर्ट लेके अपनी ओरिजिनल पोजीशन में आने में कोशिश करता है। ये साइंस है, साइंस में हम डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन इसी चीज को स्टॉक प्राइस पे हम रिलेट करना चाहते हैं कि स्टॉक का प्राइस जैसे बढ़ता है गिरता है बढ़ता है गिरता है, और इसी दौरान एक ऐसा स्टॉक प्राइस का लेवल आएगा, यानी आप यहाँ पे जानते हो जैसे ही आप लोस को कनेक्ट करोगे तो आपको एक लाइन मिलेगी जिसको हम बोलते हैं लोअर ट्रेंड लाइन, यानी एक ऐसा लेवल लोअर ट्रेंड लाइन का जहां से स्टॉक बाउंस बैक करता है, यानी जहां से स्टॉक का प्राइस बढ़ना शुरू होता है, इससे नीचे अब स्टॉक का प्राइस नहीं गिरता है, उसी लेवल को हम सपोर्ट बोलते हैं। और ये स्टॉक प्राइस जितने भी होती है वो मोर और लेस ऑलमोस्ट सेम ही होते हैं। जब आप लोअर ट्रेंड लाइन को चार्ट में ड्रॉ करोगे, प्रैक्टिस करोगे, तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा कि लोअर ट्रेंड लाइन पे जैसे ही स्टॉक आता है वहां पे सपोर्ट लेता है और वापस जाने की कोशिश करता है। और ये बायर के लिए बहुत ही अच्छा एक मोमेंट होता है जिसमें वो स्टॉक में एंट्री लेता है, क्योंकि उसको मालूम है कि लोअर ट्रेंड लाइन में स्टॉक आने के बाद हो सकता है, यहाँ पे हम बोल रहे हैं प्रोबेबिलिटी होती है कि स्टॉक का प्राइस राइज होगा। तो इस तरह से हमने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को बिल्कुल क्लियरली थियोरेटिकल समझ चुके हैं।
अब बारी है इसको हम चार्ट में समझें कि चार्ट में वो कैसे काम करता है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, क्योंकि प्रैक्टिस के बिना Technical analysis में कॉम्पिटेंसी लाना बिल्कुल नामुमकिन है। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल नहीं समझोगे, तब तक आपका ये Technical analysis का फाउंडेशन कोर्स बिल्कुल क्लियर नहीं होगा। रेजिस्टेंस में आपको एक कंडीशन हमने समझाई थी, सपोर्ट में आपको जरूर सवाल होता होगा कि वो कंडीशन की बात हमने क्यों नहीं की, हमने बिल्कुल वो कंडीशन भी आपको समझाएंगे। तो सबसे पहले वो सपोर्ट की कंडीशन समझ लेते हैं कि सपोर्ट की कंडीशन बहुत ही सिंपल है। स्टॉक का ऐसा प्राइस लेवल जहां पे बायर की क्वांटिटी सेलर की कंपेयर में ज्यादा होती है और उसकी वजह से उस स्टॉक में प्राइस में राइज होता है उस पर्टिकुलर लेवल को टच करने के बाद। यानी जैसे रेजिस्टेंस में हमने देखा था कि रेजिस्टेंस में ऐसा स्टॉक का प्राइस का लेवल जहां पे सेलर ज्यादा होता है बायर की कंपेयर में, और इसी रीजन से स्टॉक का प्राइस नीचे गिरता है, और उससे उल्टा सपोर्ट यानी सपोर्ट लेता है, सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक का प्राइस उससे वहां से अप जाएगा। बहुत ही सिंपल सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस आपको हमने समझा दिया है। अगर आपको किसी भी सेशन में नहीं समझे हैं तो वीडियो को फिर से देखिए, जहां नहीं समझे थे वहां शुरू कीजिए, बार-बार देखिए। जब तक आप उसको फाउंडेशन को क्लियर नहीं करोगे तब तक आप Technical analysis के जरिए आप stock market में पैसा अर्न नहीं कर सकते हो। और एक चीज आपको जरूर शेयर करूंगा कि जब तक आप Technical analysis मॉड्यूल को, फाउंडेशन को 100% नहीं समझते हैं, तब तक आप बिल्कुल कभी भी stock market में Technical analysis के जरिए इन्वेस्टमेंट या तो फिर ट्रेडिंग नहीं करना, क्योंकि वो आपको अल्टीमेटली लॉस की तरफ ही ले जाता है। तो इस तरह से इस Technical analysis के फाउंडेशन कोर्स में बेसिकली आप क्या-क्या समझ चुके हो, तो यहाँ पे हमने जैसे कंटेंट्स में बताया था कि हम Technical analysis क्या होता है, उसके बाद हम मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स कितने होते हैं, और उसके बाद रेजिस्टेंस को हमने समझे, रेजिस्टेंस के बाद उसके ऑपोजिट वाला सेक्शन जो होता है वो है सपोर्ट, उसको क्लियरली विथ एग्जांपल समझ चुके हैं। और यहाँ पे हमने इन सारे सेशंस का लाइव प्रैक्टिस भी आपको समझा चुके हैं। अब इन सब का यहाँ तक हमने इंडिविजुअल ट्रेंड्स को समझा था, उसका चार्ट में कैसे आइडेंटिफाई करता है वो भी आपको समझा दिया है। लेकिन अब बारी है इन सब को, यानी ट्रेंड्स, रेजिस्टेंस, सपोर्ट, इन सब का कंबाइन करके चार्ट में कैसे समझते हैं, यानी होल पिक्चर कैसे क्लियर होता है, वो उस एग्जाम्पल के जरिए आपको समझाते हैं लाइव चार्ट में। कि एक नया स्टॉक लेते हैं और उस पर हम सब कुछ अभी तक हमने जो सिखाया उसको फिर से रिपीट करने की कोशिश करते हैं विथ लाइव एग्जाम्पल। तो अगर वो स्टॉक की बात करें तो कोई भी स्टॉक लेते हैं, जैसे कि अल्फाबेट ए से शुरू करें तो सबसे पहले अदानी का एंटरप्राइज की बात करें तो अदानी एंटरप्राइज को हम स्टॉक का एनालिसिस करते हैं। मैंने ऑलरेडी एनालिसिस किया है, उसको हटा देते हैं जिसके आपको समझ में आए। तो जैसे अगर आप देख पा रहे हो तो अदानी एंटरप्राइज के शेयर में एक अप ट्रेंड चल रहा है, जैसे आप देख रहे हो मेरा कर्सर मूव हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या समझ में आ रहा है, ये क्या था, मैं ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ। थोड़ा जूम कर लेता हूँ आपके लिए तो आप बहुत ही इजी तरीके से समझ जाओगे। तो ये जो अप ट्रेंड की हम बात कर रहे थे वो कुछ उसका अप ट्रेंड इस तरह से चला है बेसिकली। अब बहुत ही आसान तरीके से सब कुछ एक ही पिक्चर में क्लियर करेंगे हम। तो कुछ इस तरह से उसका अप ट्रेंड चला है। अब लोअर ट्रेंड लाइन की बात करें तो उसका लोअर ट्रेंड लाइन कुछ इस तरह से था। जी हाँ, बिल्कुल सही समझ रहे हो आप। तो ये उसका अप ट्रेंड था। उसके बाद उसके नेक्स्ट मूव की बात करें तो ये अप ट्रेंड के बाद उसमें प्राइस कुछ इस तरह से संभल गई थी। यानी अगर मैं आपको लाइन ड्रॉ करूं तो कुछ इस तरह से समझ में आएगा। अब लोअर ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करना बहुत जरूरी है। तो आप बोलोगे कि ये अप ट्रेंड के बाद ये कौन सा ट्रेंड है? जी हाँ, आपको ये बताना है कमेंट सेक्शन में कि ये कौन सा ट्रेंड है जो हमने वीडियो एनालिसिस में आज के ट्रेनिंग मॉड्यूल में आपको समझाया था। अगर आप ये समझ पा रहे हो तो आप इस फाउंडेशन यानी Technical analysis के फाउंडेशन में 100% क्लियर हो चुके हो। तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि ये कौन से सेक्शन की हम बात कर रहे हैं, ये कौन सा ट्रेंड है जो अदानी एंटरप्राइज के स्टॉक के चार्ट में हमें अभी फिलहाल नजर आ रहा है। उसके बाद एक और चीज आपको समझाते हैं कि इसी चार्ट में बात करते हैं तो यहाँ पे आपको समझ में आएगा कि वो डाउन ट्रेंड अदानी ट्रेंड में कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। तो सबसे पहले अपसाइड ट्रेंड लाइन ड्रॉ की मैंने, उसके बाद लोअर ट्रेंड लाइन को मैंने ड्रॉ किया और आपको मिल गया आपका डाउन ट्रेंड। जी हाँ, ये आपका डाउन ट्रेंड हो गया। इन दोनों के बीच के एरिया की बात करें तो ये आपका ट्रेडिंग चैनल हो गया। और सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को अगर आपको समझना है तो यहाँ पे आपको बहुत ही इजी तरीके से मैं समझा पाऊंगा कि अगर मैं एक लोअर ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करूँ तो आपको समझ में आएगा कि स्टॉक जैसे ही इस लेवल पे आता है वहाँ पे बाइंग स्टार्ट होती है। आप देख रहे हो गिरने के बाद यहाँ आया, बाइंग हुई, फिर नीचे आया, फिर बाइंग हुई, फिर राइज हुआ। यानी उसके सामने उसको रेजिस्टेंस भी कभी-कभी फील होता है और वो रेजिस्टेंस की बात करें तो वो अपर ट्रेंड लाइन से हमें मिलता है। यहाँ तक वो राइज हुआ, रेजिस्टेंस फील हुआ, नीचे आया, सपोर्ट लिया, राइज हुआ, फिर से नीचे आया, सपोर्ट आया, राइज हुआ, रेजिस्टेंस फील किया, यहाँ पे नीचे आया, सपोर्ट लिया और फिर बढ़ा। अगर आपको इस Technical analysis का मॉड्यूल पसंद आया हो, आपके कंसेप्ट क्लियर हो गए हो, तो आपको रिक्वेस्ट है हमारी इस stockman आइडिया चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना और हाँ, बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। कमेंट सेक्शन में आपका कोई भी अगर क्यूरियोसिटी हो, आपका अगर डिजायर हो, किसी भी सेशन को आप समझना चाहते हो, किसी भी टॉपिक को Technical analysis रिलेटेड या तो फिर फंडामेंटल एनालिसिस, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, हम उसको रिव्यू करेंगे और आपके लिए वीडियोज बनाने की कोशिश बिल्कुल करेंगे।